आज हम कराएंगे एक्सरसाइज 8B के क्वेश्चन। आज हम 18 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। 1 से 17 तक के क्वेश्चन हमने इसके पहले वाले लेक्चर्स 4 और 5 में करा दिए हैं। आज हम 18 क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। 18th question, in triangle A B C, angle B is equals to 90 degree and BD is perpendicular to AC. CE bisects angle C. If angle A is equals to 48 degree, find angle DMC and angle BEM. ये हमारा क्वेश्चन है। इसका फिगर देख लेते हैं कैसे बना हुआ है। ये हमारा ए बी सी है, ये डी है, ये हमारा ई पॉइंट है। क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्वेश्चन में कह रहा है in a triangle A B C angle B is equals to 90 degree. In triangle A B C angle B is equals to 90 degree, angle B is equals to 90 degree and B D perpendicular to A C, B D perpendicular to A C. यहाँ कितना हो जाएगा हमारा 90 का angle. C bisects angle C, C E angle C को बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट मतलब क्या होता है? किसी भी चीज़ को दो पार्ट्स में डिवाइड करना। यहाँ पर सी एंगल सी को बाइसेक्ट कर रहा है, यानी जितना एंगल ये होगा उतना ही एंगल ये होगा। If angle A is equals to 48 degree, अगर एंगल ए हमारा 48 डिग्री है, हमें बताना है angle D M C, angle D M C ये वाला angle and angle B E M, B E M ये वाला एंगल। क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है, हमें डी एम सी ये वाला एंगल और बी ई एम हमें ये वाला एंगल निकालना है।
अब देखिए ये हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया ए बी सी। क्यों किस क्योंकि ये जो बी है वर्टेक्स ये हमारा कितना एंगल बना रहा है, 90 डिग्री। ये इस तरीके से है, ये है 90 डिग्री, ये हमारा 48 डिग्री। तो ये एंगल हम पता कर लेंगे बाय एंगल सम प्रॉपर्टी से। क्या होता है, in triangle A B C angle A plus angle B plus angle C हमारा होगा 180 डिग्री। एंगल ए कितना दिया है, 48 डिग्री। एंगल बी कितना दिया है, 90 डिग्री। एंगल सी हमें निकालना है। एंगल सी क्या हो जाएगा, 180 माइनस 90 उधर जाएगा और 48 भी उधर जाएगा। ये हो जाएगा 180 माइनस 90, 90 माइनस 48 डिग्री। ये हो जाएगा हमारा 10 में से 8 गया 2, 8 में से 4 गया 4। एंगल सी कितना आया हमारा, 42 डिग्री। एंगल सी क्या आया हमारा, 42 डिग्री। अब ये पूरा हमारा 42 डिग्री है और सी क्या कर रहा है, सी क्या कर रहा है, एंगल सी को बाइसेक्ट कर रहा है टू पार्ट्स में। ये 42 डिग्री है, ये कितना हो जाएगा, 21, ये कितना हो जाएगा, 21, और ये वाला एंगल भी हमारा 21 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि बी जो ये एंगल है, एंगल डी सी बी, इसे सी ई बाइसेक्ट कर रहा है। बाइसेक्ट कर रहा है मतलब टू पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। अगर पूरा हमारा 42 है तो ये 22 होगा और ये भी हमारा 22 होगा। अब ये वाला एंगल हमारा इधर 90 है तो इधर भी 90 होगा। अब हम ये छोटा वाला ट्रायंगल लेते हैं। छोटा वाला कैसे बना हुआ है, इधर इसको रफ कर देते हैं। ये इस तरीके से बना हुआ। ये है हमारा डी, ये एम, ये 21 डिग्री। हमें ये वाला एंगल निकालना है तो ये हम एंगल सम प्रॉपर्टी से निकाल लेंगे। ये भी हमारा एक ट्रायंगल है। देखेंगे in triangle D M C Angle D plus angle M plus angle C हमारा हो जाएगा 180 डिग्री। एंगल डी कितना है 90, एंगल एम कितना है हमें निकालना है। एंगल सी है हमारा 21 डिग्री, 180। एंगल एम कितना हो जाएगा 180 माइनस, इन दोनों को ऐड करेंगे हो जाएगा 1, 9 और 2 11। Angle M is equals to 180 minus 111, ये क्या आ जाएगा, इसको माइनस कर लेंगे, 10 में से 1 गया 9, 7 में से 1 गया 6। एंगल एम हमारा कितना आ गया 69 डिग्री। ये क्या आ गया हमारा 69 डिग्री, 69 डिग्री, 69 डिग्री। डी एम सी हमारा ये वाला एंगल हमने निकाल लिया, क्या आया है डी एम सी हमारा 69 डिग्री। अब नेक्स्ट पार्ट में हमसे कह रहा है कि हमें एंगल बी ई एम निकालना है। बी ई एम क्या निकालना है हमको, बी ई एम निकालना है। ये 69 है, देखिए ये हमारा एक ऐसे कभी भी दो लाइन क्रॉस करें तो वर्टिकली अपोजिट एंगल से ये दोनों एंगल इक्वल होंगे और ये वाला इसके इक्वल होगा। वर्टिकली अपोजिट एंगल्स में क्या होते हैं, दो लाइन इंटरसेक्ट करें तो इसके सामने ये वाला एंगल इक्वल होगा, इसके सामने ये वाला एंगल इक्वल होगा। ये 69 है तो ये भी हमारा हो जाएगा 69 degree by vertically opposite angle. हमें क्या निकालना है, ये वाला एंगल। अब देखिए हमें ये पता चल गया इस ट्रायंगल में, अब हमको ये पता चल जाए तो हम ये वाला एंगल निकाल सकते हैं। अब इसको रफ करके आगे बताते हैं। देखिए ये एक ट्रायंगल बन रहा है ए डी बी, ये है हमारा 90 डिग्री, ये है 48 डिग्री। ये कितना हो जाएगा, एंगल सम प्रॉपर्टी से हम निकाल लेंगे। ये हो जाएगा 48 plus 90 plus angle B is equals to 180 degree. ये हो जाएगा 8, 9 और 4 thirteen. Angle B is equals to one eighty degree. Angle B कितना आ जाएगा हमारा? One eighty minus one thirty eight. Angle B क्या आ जाएगा? इधर आएगा टू, ये हो जाएगा सेवन में से फोर गया तो थ्री। एंगल बी हमारा आएगा फोर्टी टू डिग्री। ये हमारा क्या आएगा? फोर्टी टू डिग्री। ये क्या आया हमारा? फोर्टी टू डिग्री। हमने ये वाला एंगल लिया था, एंगल ए, ये वाला ट्रायंगल लिए थे ना ए बी डी, इसमें ये फोर्टी एट डिग्री, ये नाइन्टी, तो हम ये निकाल लेंगे बाय एंगल सम प्रॉपर्टी से। एंगल सम प्रॉपर्टी क्या कहता है? किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम वन एट्टी डिग्री होता है। अब इस ट्रायंगल में बी ई एम में हमें ये पता चल गया, ये हम ये निकाल लेंगे बाय एंगल सम प्रॉपर्टी से। तीनों एंगल का सम कितना होगा? वन एट्टी डिग्री। यहाँ पर हम लिखेंगे angle B E M plus forty two plus sixty nine is equals to one eighty degree. ये हो जाएगा हमारा one eighty degree. B E M कितना आ जाएगा? One eighty minus nine two eleven, six four ten one eleven. B E M हमारा आ जाएगा सिक्सटी नाइन डिग्री। ये हो गया हमारा answer. Angle B E M is equals to sixty nine degree. ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी नाइन डिग्री और एंगल डी एम सी भी हमारा सिक्सटी नाइन डिग्री आ गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा नाइनटीन्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा नाइनटीन क्वेश्चन। नाइनटीन क्वेश्चन में क्या रहा, क्या कह रहा है? In triangle P Q R, P Q is equals to Q R and angle P S R is equilateral triangle. PSR is a equilateral triangle. If angle Q is equals to 26 degree, find Y. इसका डायग्राम कैसे बना हुआ है? ये ये है हमारा पी क्यू आर, ये है हमारा एस। हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है। ये है हमारा वाई। देखिए क्वेश्चन में क्या कह क्या कह रहा है, in triangle P Q R, in triangle P Q R, P Q is equals to Q R, P Q is equals to Q R, P Q is equals to Q R. And in triangle P S R, P S R, P S R हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल है। पी एस आर हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, मतलब इसके तीनों साइड इक्वल है। Angle Q is equals to 26 degree. Find Y. हमें वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। अब देखिए ये हमारा पी एस आर एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है? इक्विलेटरल ट्रायंगल जिसके तीनों साइड इक्वल हों उसे हम कहेंगे इक्विलेटरल ट्रायंगल, और तीनों एंगल भी उसके इक्वल हों उसे हम कहेंगे इक्विलेटरल ट्रायंगल। ये हमारा अगर x है तो ये भी x होगा और ये भी x होगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब तीनों साइड इक्वल, तीनों एंगल इक्वल, तीनों एंगल इक्वल हो गए। अब एंगल सम प्रॉपर्टी से हमें पता है तीनों एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। ये हो जाएगा x plus x plus x is equals to 180 degree. तीनों एंगल का सम 180 डिग्री। ये आ जाएगा three x is equals to 180 degree, x is equals to हमारा आ जाएगा 60 डिग्री। कहीं भी इक्विलेटरल ट्रायंगल आए तो हम ये ध्यान रखेंगे इक्विलेटरल की तीनों साइड इक्वल होती हैं, तीनों एंगल इक्वल होते हैं। वो एंगल कितने होते हैं 60 डिग्री। तीनों एंगल कितने होंगे हमारे 60 डिग्री। ये हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये कितना हो जाएगा हमारा 60 डिग्री। ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा 60 डिग्री, और ये वाला एंगल भी हमारा हो जाएगा 60 डिग्री। हमें क्या निकालना है वाई। अब देखिए क्वेश्चन में दिया है P Q is equals to Q R, P Q is equals to Q R दिया है, मतलब क्यू आर के सामने जो एंगल होगा और पी क्यू के सामने जो एंगल होगा वो इक्वल होंगे। ये हमने आइसोसेलेस ट्रायंगल की जब प्रॉपर्टी बताई थी तो उसमें बताया था कि कोई भी ट्रायंगल है उसकी दो साइड अगर इक्वल हैं तो उनके सामने वाले एंगल हमारे इक्वल होंगे। इसके सामने ये वाला एंगल, इसके सामने ये वाला एंगल हमारा इक्वल होगा। अब ये कितना है हमारा, ये 60 है, ये वाई है, तो ये टोटल कितना हो गया, टोटल हो गया हमारा y प्लस सिक्सटी। देखिए Q P Q P R हो गया हमारा y प्लस सिक्सटी डिग्री। क्यू पी आर हमारा कितना हो गया, y प्लस सिक्सटी डिग्री। क्यू आर पी कितना हो जाएगा, Q R P is equals to angle Q P R by isosceles property, by isosceles property से। ये हो गया हमारा P कितना हो गया y प्लस सिक्सटी, आर कितना हो जाएगा, क्यू आर पी कितना हो जाएगा हमारा y प्लस सिक्सटी डिग्री। Q P R y plus sixty है, इसके इक्वल है, तो ये हमारा हो जाएगा y प्लस सिक्सटी डिग्री। ये एंगल कितना आ गया हमारा y प्लस सिक्सटी डिग्री। अब देखिए ये हमारा एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल पी क्यू आर। किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम हमारा होता है 180 डिग्री। अब ये एंगल इसको रफ कर देते हैं। In triangle P Q R angle P plus angle Q plus angle R is equals to 180 degree. Angle P कितना है, y plus sixty degree, y plus sixty degree. Angle Q कितना है, 26 डिग्री। एंगल आर कितना है, अभी हमने निकाला, आर कितना हो जाएगा, जितना एंगल पी होगा। पी कितना है, y प्लस सिक्सटी, तो आर भी कितना हो जाएगा, y प्लस sixty degree is equals to 180 degree. Y Y कितना हो जाएगा, टू वाई प्लस, इन तीनों को ऐड करेंगे आ जाएगा 120 प्लस 26, 120 प्लस 26 is equals to 180 degree. 6 4 1 plus two y is equals to 180 degree.
टू आई कितना हो जाएगा? One eighty minus one eighty minus one forty six, one forty six. Two I कितना आ जाएगा? Thirty four degree. Two I कितना आ जाएगा हमारा? थर्टी फोर डिग्री। और वाई क्या आ जाएगा? Thirty four divided by two is equals to seventeen degree. Y क्या आ गया हमारा? सेवनटीन डिग्री। वाई आ गया हमारा सेवनटीन डिग्री। हमने यहाँ निकाल लिया आंसर। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम कराएँगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कह रहा है? Find the values of x and y in the given figure, in the given figure where angle A is equals to 70 degree, angle B is equals to 36 degree, angle D is equals to 68 degree and angle F is equals to 56 degree. ये हमारा डायग्राम है, ये हमारा डायग्राम है, ये, ये है हमारा A B C D E F G. Angle A कितना दिया है, हमें क्या निकालना है? एक्स और वाई की वैल्यू। हम ये देखेंगे, ये एक्स कह रहा है, ये वाई कह रहा है। क्या कह रहा है क्वेश्चन में? Find the value of x and Y. हमें एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। इन द गिवन फिगर जो एक्स और वाई दिया है हमें ये निकालना है। Where angle A is equals to seventy degree, angle A is equals to हमारा कितना है? Seventy degree. Angle A is equals to seventy degree.
Angle B is equals to 36 degree. Angle B is equals to 36 degree. Angle D कितना है? 68 डिग्री। एंगल डी कहाँ है? ये, ये हमारा है 68 डिग्री। एंगल एफ कितना है? 56 डिग्री। एंगल एफ हमारा 56 डिग्री है। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, हमें एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। हमें एंगल ए दिया है, बी दिया है, डी और एफ दिया है। हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। देखो ये हमारा एक ट्रायंगल है, ये है ए, ये है बी, ये है सी। ये हमारा 70 डिग्री है, ये 36 डिग्री है, ये हमारा 70 डिग्री है। एंगल बी कितना है? 36 डिग्री। ये है हमारा एक्स, हमें एक्स निकालना है। ये आपको एंगल, ये ट्रायंगल ए बी सी दिख रहा है। एक्स क्या है? ट्रायंगल ए बी सी का एक्सटीरियर एंगल है। एक्सटीरियर एंगल क्या होता है? ट्रायंगल की किसी भी साइड को हम आगे बढ़ाएँ तो वो जो एंगल बनाता है उसी को हम कहते हैं एक्सटीरियर एंगल। जैसे इसमें बी सी को हमने आगे बढ़ाया ई तक, तो ये एंगल हमारा हो जाएगा एक्सटीरियर एंगल। और ट्रायंगल के अंदर जो एंगल होते हैं उन्हें कहते हैं हम इंटीरियर एंगल। एक्सटीरियर एंगल क्या होता है? एक्सटीरियर एंगल होता है sum of opposite interior angle, sum of opposite interior angle. तो हम यहाँ करेंगे 70 प्लस 36 डिग्री। ये कैसे आया? By exterior angle property, by exterior angle property. X कितना आ जाएगा हमारा? 6 7 3 10। एक्स कितना आ गया हमारा? 106 डिग्री। एक्स आ गया हमारा 106 डिग्री। अब हमें क्या निकालना है? वाई की वैल्यू निकालनी है। इसको रफ करके आगे करते हैं वाई। देखिए हमें 106 डिग्री मिल गई एक्स की वैल्यू। अब हम ये एंगल निकाल सकते हैं। इन ए स्ट्रेट लाइन कितने भी एंगल बने हों उन सब के सम होते हैं 180 डिग्री। ये 106 डिग्री है तो ये कितना हो जाएगा? ये वाला एंगल हमारा कितना हो जाएगा? 180 माइनस 106 degree. Angle D C E, angle D C E plus angle A C E ए सी ई क्या हो जाएगा 180 डिग्री। डी सी ई कितना है ये हमें निकालना है, और ए सी ई अभी हमने निकाला कितना है 106 डिग्री। ये angle D C E, D C E क्या हो जाएगा 180 माइनस 106, इसको माइनस करेंगे ये आ जाएगा 4 और ये आ जाएगा यहाँ पर 7। एंगल डी सी ई क्या है हमारा 74 डिग्री, ये कितना आ गया हमारा 74 डिग्री। अब नेक्स्ट क्या करेंगे हम, y निकालने के लिए अगर हमें ये वाला एंगल पता चल जाए, ये वाला एंगल अगर हमें मिल जाए तो हम एंगल सम प्रॉपर्टी लगाकर निकाल सकते हैं। अब ये एंगल कैसे मिलेगा, उससे हम, उससे पहले ये वाला एंगल हम निकाल लेंगे। ये कितना हो जाएगा, in triangle, in triangle C D E angle C plus angle D is equals to 180 degree. Triangle C D E में angle C plus angle D plus angle E हो जाएगा हमारा 180 डिग्री। एंगल सी कितना है 74, एंगल डी कितना दिया है हमें 68 डिग्री, एंगल ई क्या है हमें निकालना है। ये हो जाएगा angle E is equals to 180 minus eight four twelve one carry seven seven fourteen. Angle E is equals to eight thirty eight. Angle E क्या है, ये वाला क्या आ गया हमारा 38 डिग्री। अब हमने ये बताया था वर्टिकली अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, ऐसे क्रॉस लाइन बने जैसे इसमें बन रही है, ये, ये, ये क्रॉस लाइन बन रही है, तो ये वाला एंगल इसके इक्वल होता है, ये वाला एंगल इसके इक्वल होता है बाय वर्टिकली अपोजिट एंगल। ये 38 है तो ये भी हमारा 38 डिग्री हो जाएगा बाय वर्टिकली अपोजिट एंगल। अब क्या करेंगे, ये एफ ई जी हमारा एक ट्रायंगल है और ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। यहाँ पर हो जाएगा in triangle F E G, in triangle F E G तीनों एंगल का सम 180 डिग्री हो जाएगा। Angle F plus angle E plus angle G हो जाएगा हमारा 180 डिग्री। जी कितना है वाई, ई कितना दिया हुआ है 38 डिग्री अभी हमने निकाला, और एफ हमें क्वेश्चन में दिया है 56 डिग्री।
ये is equals to 180 degree. Eight six fourteen, one five three eight one nine. Y क्या आएगा? 180 माइनस 94 डिग्री। वाई क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा इधर 6, ये आ जाएगा हमारा 10 में से 4 गया 6, ये 7 हो गया, ये 9, ये हो जाएगा हमारा 8। 17 में से 9 जाएगा, कितना आएगा? 8। तो y की वैल्यू क्या आ गई हमारी? 86 डिग्री। हमें क्या निकालना था? X और y की वैल्यू। X आ गया हमारा 106 डिग्री, y आ गया हमारा 86 डिग्री। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 21 क्वेश्चन। 21 क्वेश्चन क्या कह रहा है? In the given figure, in the given figure BE is parallel to CD, angle DCG is equals to 85 degree, angle EBF is equals to 10 degree and AC is equals to BC. Find angle F AC and angle ACB. Diagram कैसे दिया है क्वेश्चन में? ये है हमारा B, ये है G, ये है हमारा E पॉइंट, ये F, ये है हमारा D, ये है A।
क्वेश्चन में क्या कह रहा है? In the given figure BE is parallel to CD. BE is parallel to CD. BE is parallel to CD. BE हमारा क्या है? CE के पैरेलल है। Angle DCG is equals to 85 degree. Angle DCG is equals to 85 degree. Angle EBF कितना दिया है? 10 डिग्री। एंगल EBF कितना दिया है? 10 degree. And AC is equals to BC. AC is equals to BC. ये वाली और ये वाली साइड इक्वल है। Find angle FAC and angle ACB. हमें क्या फाइंड करना है? FAC ये वाला एंगल, FAC यानी ये वाला angle and ACB, ACB यानी ये वाला एंगल। हमें क्या फाइंड करना है? FAC का एंगल और ACB का एंगल फाइंड करना है। हमें क्वेश्चन में ये दिया है कि BE is parallel to CD. अब पैरेलल दिया है तो हम पैरेलल वाली प्रॉपर्टीज लगाएंगे। पैरेलल का कॉन्सेप्ट क्या था? दो लाइन पैरेलल हैं, उन पैरेलल लाइंस को जो लाइन काटती है उसे हम कहते हैं ट्रांसवर्स लाइन। और हमने पैरेलल लाइंस में पढ़ा है करस्पॉन्डिंग एंगल। करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं? ये एंगल इसके इक्वल होगा, ये एंगल इसके इक्वल होगा बाय करस्पॉन्डिंग एंगल्स। ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा बाय करस्पॉन्डिंग एंगल्स। यहाँ पर ये कितना है, ये कितना है हमारा 85, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 85 degree by corresponding angles, by corresponding angles. देखिए ये हमारा B और CD जो है, ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा बाय करस्पॉन्डिंग एंगल। ये हम लिखेंगे angle EBC is equals to angle DCG by corresponding By corresponding angles of parallel lines, by corresponding angles of parallel lines. तो EBC हमारा कितना हो जाएगा? EBC हो जाएगा हमारा 85 डिग्री। एंगल DCG कितना दिया हुआ है? 85 डिग्री, ये हम लिख देंगे। EBC, अब ये हमारा 85 है, ये 10 है, तो ये कितना हो जाएगा? 75 डिग्री। ये एंगल पूरा हमारा 85 है और ये 10 है, तो ये कितना हो जाएगा? 75 डिग्री। अब देखिए ये हमारा ट्रायंगल ABC है, इसमें क्या कह रहा है? AC is equals to BC, तो AC के सामने जो एंगल होगा वो BC के सामने भी होगा। यहाँ AC के सामने 75 डिग्री है तो BC के सामने ये वाला एंगल भी हमारा 75 डिग्री होगा। क्या होगा? AC के सामने 75 डिग्री तो BC के सामने भी 75 डिग्री होगा। हमें क्या निकालना है? ये वाला एंगल हमें निकालना है, हमको ये एंगल निकालना है FAC। अब ये कैसे निकालेंगे? देखिए FAB एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन पर बने एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है। ये 75 है तो ये कितना होगा? 180 से माइनस कर लेंगे। देखिए FAC plus BAC is equals to 180 degree by straight line FAC हमें निकालना है। BAC कितना दिया हुआ है? 75 degree plus 180 degree. Angle FAC कितना आ जाएगा? 180 माइनस 75, ये आ जाएगा 501। एंगल FAC क्या आ जाएगा? 105 डिग्री। FAC क्या आ गया हमारा? 105 डिग्री। ये हो गया हमारा 105 डिग्री। अब हमें क्या निकालना है? Angle ACB, angle ACB, ये वाला एंगल अब हमें निकालना है। ये कैसे निकालेंगे? ये हमारा एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल ABC, ये ट्रायंगल है, ये 75 है और ये भी 75 है, हमें ये वाला एंगल निकालना है। बाय एंगल सम प्रॉपर्टी से हमें पता है तीनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री, तो हम निकाल लेंगे। यहाँ हो जाएगा in triangle A B C angle A plus angle B plus angle C हो जाएगा हमारा 180 डिग्री। एंगल ए कितना है 75 डिग्री, एंगल बी कितना है वो भी 75 है, और एंगल सी कितना है ये हमें निकालना है। एंगल सी क्या हो जाएगा 180 minus five five ten one seven seven fourteen one fifteen. Angle C कितना आ गया हमारा 30 डिग्री। हमें क्या निकालना था, ये वाला एंगल, ये हमारा कितना आ गया 30 डिग्री, ये है हमारा 30 डिग्री। और एफ ए सी कितना आ गया 105 डिग्री। अब कराते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 22। In the given figure 22, in the given figure triangle ABC is equilateral triangle. Angle P कितना दिया है हमारा 40 डिग्री एंड एंगल Q कितना दिया है हमारा 30 degree. Find, find the value of X, Y and angle PAQ. If PB CQ is a straight, straight line. In the given figure, तो फिगर हमें गिवन है, ये है हमारा A P B सी और ये क्यू। क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्वेश्चन में इसे एक्स और इसको वाई माना। क्वेश्चन में कह रहा है in the given figure, in the given figure triangle A B C is equilateral triangle. Triangle A B C is equilateral triangle. Equilateral triangle में इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने देखा था इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसके तीनों एंगल्स इक्वल हों। तीनों एंगल्स इक्वल हैं तो कितने होंगे? 60 डिग्री के। ये हमारा कितना हो जाएगा? 60 डिग्री। क्यों? क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, इसके तीनों एंगल 60 डिग्री के होते हैं। तो एंगल बी, एंगल सी और एंगल ए हमारा हो जाएगा 60 डिग्री और इसकी तीनों साइड भी इक्वल होती हैं। एंगल पी कितना दिया हुआ है? 40 डिग्री। एंगल पी है हमारा 40 डिग्री। एंड एंगल क्यू कितना है? 30 डिग्री। एंगल क्यू है हमारा 30 degree. Find the value of X Y, find the value of X Y and P A Q. P A Q ये वाला angle. P B C Q is a straight line. P B C Q is a straight line. ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखिए ये हमारा ट्रायंगल है ए पी बी। हमने किसको लिया? ये वाले ट्रायंगल को, ए पी बी। ये है हमारा 40 डिग्री, ये है एक्स, ये है हमारा 60 डिग्री। ये आपको कैसा लग रहा है 60 डिग्री क्या है? एक्सटीरियर एंगल, क्योंकि हमने पी बी को आगे प्रोड्यूस किया। तो ये क्या हो जाएगा? 60 degree is equals to 40 plus X. क्यों? क्योंकि 60 डिग्री हमारा एक्सटीरियर एंगल है और एक्सटीरियर एंगल क्या होता है? Sum of opposite interior angles. Opposite interior angles का सम होता है एक्सटीरियर एंगल। एक्स क्या आ जाएगा? 60 माइनस 40। एक्स क्या आ गया हमारा? 20 डिग्री। एक्स क्या आ गया हमारा? 20 डिग्री। ये हो गया हमारा 20 डिग्री। वाई निकालेंगे, वाई में भी ए सी क्यू ये इस तरीके से बना है, ए सी क्यू ये 30 डिग्री है, ये वाई है, ये कितना हो जाएगा? ये हमारा एक्सटीरियर एंगल है क्योंकि हमने सी क्यू को आगे बढ़ाया है। ये हमारा एक्सटीरियर एंगल है और एक्सटीरियर एंगल में क्या होता है? 60 is equals to Y plus 30, sum of opposite interior angles. 60 minus 30 is equals to Y, Y is equals to 60 minus 30 हो जाएगा हमारा 30। हमें x और y पता चल गया। Y कितना है हमारा? 30 डिग्री। X कितना है? 20 डिग्री। हमें क्वेश्चन में x और y की वैल्यू मिल गई। हमें निकालनी है P A Q। P A Q, P A Q यानी ये अगर पी ए क्यू है, हमें ये पूरा एंगल चाहिए, ये वाला पूरा एंगल चाहिए। इतना ये 20 डिग्री है, ये 60 है, ये 30 है, तीनों को ऐड कर देंगे तो हमारा पी ए क्यू आ जाएगा। पी ए क्यू क्या आ जाएगा? तीनों एंगल का सम। एंगल पी ए क्यू हो जाएगा 20 plus 60 plus 30 degree. 20 plus 60 plus 30 क्या आ जाएगा? पी ए क्यू, ये वाला पूरा एंगल। एंगल पी ए क्यू क्या आ जाएगा? 60 30 90, 90 प्लस 20 111। ये हम है हमारा आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा twenty third question. In the given figure, in the given figure AD bisects angle BAC and DE bisects angle BDA. Find angle BED. ये आपको दिख रहा है, यहाँ बाइसेक्ट लिखा हुआ है। D bisect angle BDA, find BED। ये हमारा फिगर है। फिगर कैसा है? ये है हमारा ए बी सी, ये पॉइंट है डी और ये ई। क्वेश्चन में क्या दिया है? क्वेश्चन में दिया है A D bisects angle B A C. A D angle B A C को बाइसेक्ट कर रहा है, यानी जितना एंगल ये होगा उतना ही एंगल ये वाला होगा, क्योंकि ए डी क्या कर रहा है, बी ए सी को बाइसेक्ट कर रहा है। बाइसेक्ट मतलब टू पार्ट्स में डिवाइड करना। And D E bisect, D E bisect angle B D A, B D A को डी ई क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, यानी ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया है, एंगल बी हमें 40 डिग्री दिया है, एंगल सी हमें 80 डिग्री दिया है। फाइंड करना है हमें B E D, B E D. हमें ये वाला एंगल, हमें बी ई डी, हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है। देखिए ये है ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसके दो एंगल्स दिए हुए हैं बी और सी, तो हम तीसरा निकाल लेंगे बाय एंगल सम प्रॉपर्टी से। ये है हमारा ए बी सी, ये है 40, ये है 80, तो ये कितना होगा, angle A plus angle B plus angle C is equals to 180 degree. Angle A B कितना है 40, सी कितना है 80 इक्वल्स टू 180 डिग्री। एंगल ए कितना हो जाएगा 180 माइनस 80 प्लस 40 120। एंगल ए कितना आ जाएगा 60 डिग्री। एंगल ए कितना आया हमारा 60 डिग्री। अब ये 60 डिग्री है, ये पूरा हमारा 60 डिग्री है, ये हो जाएगा 30 डिग्री, ये हो जाएगा 30 डिग्री, क्योंकि ए डी हमारा ये पूरे एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है, टू पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। ये पूरा अगर 60 है तो ये 30 और ये 30 होगा। अब देखिए ये, ये ट्रायंगल दिख रहा है A D C, A D C, ये हमें 30 पता चल गया, ये हमें 80 पता चल गया। तो ये वाला एंगल क्या होगा, एक्सटीरियर एंगल। एक्सटीरियर एंगल क्या होता है, किसी भी लेंथ को, ट्रायंगल के किसी भी साइड को हम आगे बढ़ाएँ और वो जो एंगल बनाए उसे हम कहते हैं एक्सटीरियर एंगल। ये हमारा एक्सटीरियर एंगल है। एक्सटीरियर एंगल कितना हो जाएगा, एक्सटीरियर एंगल कितना हो जाएगा हमारा 80 प्लस 30, sum of opposite interior angles. तो एक्सटीरियर एंगल क्या आ जाएगा, 8 3 11, 100 टेन डिग्री। ये हमारा पूरा कितना आ गया, ये आ गया हमारा वन हंड्रेड टेन डिग्री। ये टू पार्ट्स में डिवाइड है तो वन हंड्रेड टेन को हम टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, क्या आ जाएगा फिफ्टी फाइव और फिफ्टी फाइव। ये पूरा एंगल वन हंड्रेड टेन है तो एक एंगल फिफ्टी फाइव होगा, दूसरा भी फिफ्टी फाइव होगा, क्योंकि डी ई हमारा ये वाले एंगल को ये वाले एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है। ये फिफ्टी फाइव तो ये भी फिफ्टी फाइव। अब हमें निकालना क्या है, एंगल बी ई डी निकालना है हमें, बी ई डी ये वाला एंगल निकालना है। अब देखिए किसी भी ट्रायंगल में दो एंगल पता चल गए तो हम तीसरा निकाल लेंगे बाय एंगल सम प्रॉपर्टी से। इन ट्रायंगल बी ई डी, ये ट्रायंगल बी ई डी है, ये फोर्टी डिग्री, ये फिफ्टी फाइव डिग्री, तो ये वाला एंगल हम निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा angle B plus angle E plus angle D is equals to one eighty degree. Angle B कितना है फोर्टी डिग्री, एंगल ई कितना है ये हमें निकालना है। एंगल डी है हमारा फिफ्टी फाइव डिग्री, एंगल ई क्या है one eighty minus ninety five degree. अब हम माइनस करेंगे, वन एट्टी माइनस नाइन्टी फाइव, टेन में से फाइव गया, फाइव बचेगा। ये हो गया हमारा सेवन, सेवनटीन में से नाइन गया तो कितना बचेगा एट, तो ये हो जाएगा एट्टी फाइव। एंगल ई क्या आ गया हमारा eighty five degree. B E D, angle B E D, B E D हमारा क्या आंसर आ गया एट्टी फाइव डिग्री। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी फोर्थ। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, in triangle twenty fourth question कह रहा है in triangle P Q R, P Q is equals to P R, S is a point on P Q such that S R is equals to Q R is equals to S P. Find angle P.
ये हमें फिगर दिया हुआ है। ये है पी क्यू आर, ये है एस। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन में दिया है in triangle P Q R, P Q is equals to P R, P Q, P Q is equals to P R, P Q is equals to P R दिया है। And S is a point on P Q such that S R is equals to S R किसके इक्वल है? क्यू आर के इक्वल है। एस आर किसके इक्वल है? क्यू आर के। क्यू आर किसके इक्वल है? एस पी के। क्यू आर किसके इक्वल है? एस पी के। क्वेश्चन में क्या कह रहा है? In a triangle P Q R, P Q R हमारा एक ट्रायंगल है जिसमें P R is equals to P Q, P R और पी क्यू की लेंथ सेम है। और आगे क्या कह रहा है? क्यू आर, एस आर और एस पी की लेंथ सेम है। हमें क्या फाइंड करना है? एंगल पी। हमें पी का एंगल फाइंड करना है। देखिए ये हमारा पी, इसको हम अगर एक्स मान लें, एंगल पी को हम एक्स मान लेते हैं, ये हो जाएगा हमारा पी क्यू आर। देखिए ये क्यू एस आर एक ट्रायंगल है जिसकी ये वाल, ये एस आर क्यू आर के इक्वल है। एस आर के सामने ये वाला एंगल, इसको अगर हम वाई मान लें तो क्यू आर के सामने ये वाला एंगल भी हमारा वाई होगा। एस आर के सामने वाई मान लेंगे एंगल को तो क्यू आर के सामने भी वाई होगा। आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है? आइसोसेलेस ट्रायंगल में उसके दो साइड अगर इक्वल हैं तो उन साइड के, उन साइड के सामने वाला एंगल भी हमारा इक्वल होगा। एस आर इक्वल है क्यू आर के, तो एस आर के सामने वाई, तो क्यू आर के सामने वाला एंगल भी वाई होगा। अब देखिए ये पी क्यू आर एक ट्रायंगल है जिसमें P Q is equals to P R, P Q के सामने ये वाला एंगल, पी आर के सामने ये वाला एंगल इक्वल होगा। ये वाई है तो ये कितना हो जाएगा? पूरा वाई हो जाएगा। ये वाई है तो ये भी वाई हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पी आर सामने वाई है और पी क्यू के सामने भी वाई होगा बाय आइसोसेलेस ट्रायंगल।
देखिए अब ये हम ट्रायंगल ले लेते हैं पी क्यू आर, तो इसको लिख सकते हैं in triangle P Q R angle P plus Q plus R कितना हो जाएगा हमारा 180 डिग्री। पी कितना है एक्स, क्यू कितना है वाई और आर कितना है Y is equals to 180 degree. Two Y plus X is equals to 180 degree. ये हमारी पहली इक्वेशन है, ये हमारी पहली इक्वेशन है। अब हम ये वाला एंगल लेते हैं, ये क्या है S Q R, S Q R ले लेते हैं। इसमें क्या होगा एस क्यू आर में, देखिए अब देखिए हमें पी एस आर वाले ट्रायंगल में P S is equals to S R दिया हुआ है। तो एस आर के सामने ये वाला एंगल एक्स, तो एस पी के सामने भी ये वाला एंगल कितना हो जाएगा हमारा एक्स हो जाएगा। एस आर के सामने एक्स तो एस पी के सामने भी एक्स होगा, क्योंकि एस आर और एस पी हमारा इक्वल है। अब ये देखिए ये एक्स है, ये एक्स है, ये हमारा क्या हो जाएगा एक्सटीरियर एंगल, क्योंकि हमने पी एस को आगे बढ़ाया क्यू तक। किसी भी ट्रायंगल की किसी भी साइड को हम आगे बढ़ाते हैं तो वो जो एंगल बनाता है उसे हम कहते हैं एक्सटीरियर एंगल। ये हमारा एक्सटीरियर एंगल है। एक्सटीरियर एंगल क्या होता है? Sum of opposite interior angles. Y क्या हो जाएगा हमारा एक्स प्लस एक्स, वाई क्या हो जाएगा एक्स प्लस एक्स, वाई हो जाएगा टू एक्स। ये दो इक्वेशन हमें मिल गई। पहली equation two Y plus X is equals to one eighty degree, दूसरी इक्वेशन है Y plus Y is equals to two X. अब देखिए वाई की जगह हम टू एक्स पुट कर सकते हैं पहले इक्वेशन में, वाई की जगह हम टू एक्स पुट कर सकते हैं। ये टू वाई की जगह हम क्या लिख दें two x plus X is equals to one eighty degree. ये हो जाएगा two two four x, four x plus X is equals to one eighty degree. ये हो जाएगा five x is equals to one eighty degree. X की वैल्यू क्या आ जाएगी one eighty divided by five फाइव थ्री जो फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, थ्री इधर कैरी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारी? थर्टी फाइव। एक्स आ गया हमारा, देखिए यहाँ थोड़ा सा गलत हो रहा है, यहाँ है हमारा वन एट्टी डिग्री, तो यहाँ पर हमारा वन एट्टी डिग्री होगा। One eighty divided by five, five three जो फिफ्टीन, थ्री इधर ये हो जाएगा थर्टी, फाइव सिक्स जो थर्टी। एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारी? थर्टी सिक्स। हमने एक्स इसको माना था, ये आ गया हमारा thirty six degree. Angle P ही हमें फाइंड करना था और वो हमारा सॉल्व हो गया। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। ये एक्सरसाइज एट बी का लास्ट क्वेश्चन है, twenty five question. In triangle A B C, थोड़ा और नीचे लिखते हैं, in triangle A B C, A B is equals to A C and angle A angle B का रेशियो कितना दिया है? फोर रेशियो थ्री। ए और बी का रेशियो कितना दिया है? फोर रेशियो थ्री। हमें एंगल सी की वैल्यू फाइंड करनी। देखिए इन ट्रायंगल ए बी सी हम एक ट्रायंगल बनाते हैं, ए बी और ये C. A B is equals to A C दिया है, A B is equals to A C and angle A और एंगल बी का रेशियो कितना दिया है? Four ratio three. Find angle C, हमें एंगल सी फाइंड करना है। देखिए A B is equals to A C, तो ए बी के सामने ये एंगल, इसको हम वाई मान लें, तो ए सी के सामने ये वाला एंगल भी हमारा वाई होगा। ए बी के सामने वाई है तो ए सी के सामने भी वाई होगा बाय आइसोसेलेस ट्रायंगल। इसमें अब करेंगे, देखिए ए बी, ए और बी का रेशियो फोर, एंगल ए और बी है हमारा फोर बाय थ्री।
बी कितना माना है हमने, बी कितना माना है, वाई। लिखेंगे A on Y is equals to four by three. ये इधर डिवाइड है, उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये हो जाएगा angle A is equals to four by three Y. Angle A कितना आया है, four by three Y. Angle A कितना है, एंगल ए है हमारा फोर बाय थ्री वाई। अब हमें एंगल सम प्रॉपर्टी से वाई की वैल्यू निकालना है। In triangle A B C angle A plus angle B plus angle C कितना हो जाएगा हमारा 180 डिग्री। एंगल ए कितना है four by three Y, angle B कितना है वाई, एंगल सी कितना है Y is equals to 180 degree. अब देखिए हम क्या करेंगे, 3 का एलसीएम ले लेते हैं। ये हो जाएगा फोर वाई, ये हो जाएगा थ्री वाई और ये भी three Y. Four three seven, seven three ten Y. Ten Y is equals to one eighty into three. ये यहाँ डिवाइड है, उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। One eighty into three, Y क्या हो जाएगा one eighty into three divided by ten. Ten Y के साथ यहाँ मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। टेन वन, टेन में एक जीरो और इसका एक जीरो कट जाएगा। वाई क्या आ जाएगा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, टू थ्री वन जा थ्री फोर फाइव। वाई कितना आ गया हमारा फिफ्टी फोर डिग्री। वाई कितना आ गया हमारा फिफ्टी फोर डिग्री। हमें एंगल सी निकालना था, एंगल सी कितना आया हमारा वाई है, वाई की वैल्यू हमारी आ गई फिफ्टी फोर डिग्री। ये हमारा आंसर हो गया। ये लेक्चर हमारा, हमारा कंप्लीट होता है। अब इसके बाद हम मिसलिनियस एक्सरसाइज कराएंगे। Thank you for watching.